दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Central Bank of India Safai Karmchari 2024 online form fill up के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर के दिखाऊंगा Central Bank of India में जो वैकेंसीज निकली थी सफाई कर्मचारी उसका। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, अच्छे से आप फॉर्म भर सके वीडियो को देखकर। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले तो I B P S online dot I B P S dot in की ये ऑफिशियल साइट पर आना है। तो आपको इसकी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, डायरेक्ट उस लिंक के द्वारा आप इस पोर्टल पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर इसका जो फॉर्म पहले भी निकला था, यहाँ पर देख सकते हैं जो ऑनलाइन इसकी बीस बारह दो हज़ार तेईस में जो कि रीओपन हुआ है, यहाँ पर इक्कीस छः दो हज़ार चौबीस से आप इसे सत्ताईस छः दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले अगर इसमें आपने पहले से फॉर्म भरा है तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं है भरने की। अगर जो कैंडिडेट ने नहीं भर पाए तो यहाँ पर आप भर सकते हैं अभी। तो यहाँ पर click here for new registration इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने से पहले इसका जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर चेकआउट कर लेना है। यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है इसमें सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों already registered candidate are not required to reapply, तो यहाँ पर जिन्होंने भरा है फॉर्म उनको दोबारा से भरने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर दोस्तों इसकी फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर जो फ़ीस पेमेंट आप देख सकते हैं, इसका डाउनलोड एडमिट कार्ड जो प्री एग्ज़ाम ट्रेनिंग का एडमिट कार्ड है जुलाई में आ जाएगा। यहाँ पर पीटी जुलाई में दिखा रहा है। मैनेजमेंट सेंटर ऑफिस, तो यहाँ पर रिक्वायरमेंट नोटिफिकेशन 2024-25 का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो सैलरी की बात करें तो यहाँ पर स्केल, यहाँ पर पेमेंट आप देख सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हैं। उसके बाद में किस कैटेगरी को कितनी छूट मिलेगी एज रिलैक्सेशन में, वो भी यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर educational qualification की बात करें तो यहाँ पर the minimum educational qualification shall tenth standard pass, SSC pass और इट्स, तो यहाँ पर आपको मिनिमम टेंथ क्लास पास होना ज़रूरी है इस फॉर्म भरने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जो इसकी सारी डिटेल्स है आपको अच्छे से चेकआउट कर लेना है, उसके बाद में ही आप फॉर्म भरना। तो चलिए मैं आपको फॉर्म भर के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मैं एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर इस तरीके से आपको अपनी डिटेल्स डालना है। तो यहाँ पर कैंडिडेट का फर्स्ट name डालेंगे, उसके बाद में यहाँ पर कंफर्म फर्स्ट name डालेंगे और यहाँ पर अगर आपका मिडिल name है तो मिडिल name डालेंगे, लास्ट name है तो यहाँ पर लास्ट name भी डाल देंगे। उसके बाद में यहाँ पर अपना वैलिड मोबाइल नंबर डालेंगे दोनों बॉक्स में। यहाँ पर अल्टरनेट नंबर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आता है ईमेल आईडी। तो यहाँ पर आपका जो ईमेल आईडी है, मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, अपनी ईमेल आईडी इस तरीके से डालना है।
इस तरीके से अपनी ईमेल आईडी डालेंगे और यहाँ पर डोमेन नेम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी फुल ईमेल आईडी डालेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर आपको अपना स्कैन फोटोग्राफ अपलोड करना है और यहाँ पर signature, आपका जो फोटोग्राफ signature का साइज़ यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे, अपना photo अपलोड करेंगे, यहाँ पर अपना signature अपलोड करेंगे और आपका जो photo यहाँ पर दोस्तों क्लियर ही होना चाहिए और आपका नया photo वाइट बैकग्राउंड का ही अपलोड करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पर आपका कैपिटल लेटर में नहीं लिखना है, आपको signature जो करते हैं वही signature मान्य होगा। तो यहाँ पर अपलोड करने के बाद में इन दोनों बॉक्स पर टिक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर आती है आपकी बेसिक डिटेल। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको समय समय पर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो यहाँ पर जोन आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अहमदाबाद, भोपाल, दिल्ली, कोलकाता, लखनऊ, पटना, पुणे, जो भी जोन से आप अप्लाई करना चाहते हैं अपना जोन सेलेक्ट करेंगे। आपको रीजन, कौन से रीजन से फॉर्म भरना है तो अपना रीजन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में state you want to apply for, कौन से स्टेट से अप्लाई करेंगे, स्टेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों proficiency in the official language the state, तो यहाँ पर दोस्तों आप जहाँ से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की आपको लोकल लैंग्वेज यहाँ पर आना चाहिए तो वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में दोस्तों local resident of the state, तो यहाँ पर जो अप्लाई करेंगे वहाँ के आप लोकल रेसिडेंट होना चाहिए तो यहाँ पर यस करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आता है had you apply the requirement process Safai karmchari कम, तो यहाँ पर दोस्तों आपने 2012 से 13 में जो फॉर्म निकला था उसमें अगर आपने अप्लाई किया था तो यहाँ पर आप प्रोसेस में हैं या not completed, तो यहाँ पर अगर नहीं दिया था तो नो पर टिक करेंगे, अगर दिया है तो यस कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर कैटेगरी, यहाँ पर आपको अपनी जो भी कैटेगरी है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में अगर आप 40% अबोव हैंडीकेप में आते हैं तो यहाँ पर यस करके अपना हैंडीकेप का प्रकार यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं आते हैं तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों फिर आपको यहाँ पर ये सारे अपने आप ब्लैंक हो जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर are you person with specified disability में अगर ये कैटेगरी में आते हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज नो पर टिक करना है। यहाँ पर दोस्तों एक सर्विसमैन में है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नहीं पर टिक करना है नो पर। उसके बाद में एक सर्विसमैन डिसेबल, तो इस पर भी आपको नहीं पर टिक कर देना है, अगर इन कैटेगरी में आते हैं तो यस कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप डिपार्टमेंटल ऑफ सर्विसमैन काइल्ड अगर ये आते हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज़ यहाँ पर नो पर टिक करना है। यहाँ पर are you employee of Central Bank of India, अगर पहले से एम्प्लॉय हैं तो यस करेंगे। यहाँ पर अपना पीएफ नंबर डालेंगे, नहीं है तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर are you seeking relaxation चाहिए आपको अंडर विधवा या डिवोर्स पर्सन या वोमेन, ये है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो पर टिक करना है। यहाँ पर religion to which you are belong, यहाँ पर अपना रिलीजन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर अगर आप माइनॉरिटी में आते हैं तो यस करेंगे, नहीं आते हैं तो नो पर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर सिटीजन ऑफ इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर I I intend to bring the following ID when appearing the Examination I confirm name on this ID and application exactly exactly match. तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप जो फॉर्म में नाम डाल रहे हैं उस नाम का आपके पास में आईडी प्रूफ होना चाहिए, तो यहाँ पर यस करेंगे। इनमें से कौन सा आईडी प्रूफ है आपके पास में वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में उसका नंबर डालेंगे और यहाँ पर दोस्तों सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन कौन सा आप एग्जामिनेशन सेंटर चाहते हैं इस लिस्ट में से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मीडियम ऑफ पेपर एग्जामिनेशन, तो यहाँ पर इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में आएगा। उसके बाद में यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों जेंडर में आप मेल कैंडिडेट है या फीमेल कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर do you have twin brother sister, अगर आप जुड़वा भाई बहन हैं तो यहाँ पर यस करके उसका नाम डालेंगे, नहीं है तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर आप मैरिड है तो यहाँ पर मैरिड या अनमैरिड सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर father's name डालेंगे, यहाँ पर mothers name डालेंगे। उसके बाद में यहाँ पर एड्रेस फॉर correspondence, तो यहाँ पर अपना local address line address line one two three में अपना फुल एड्रेस डालेंगे। यहाँ पर अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल देंगे और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपका स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से जो भी स्टेट है। उसके बाद में यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे इस तरीके से। यहाँ पर दोस्तों आपका आता है permanent address, अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है तो इस डब्बे पर टिक कर देंगे। अगर अलग से देना चाहते हैं permanent address तो यहाँ पर इसको अनटिक रहने देना है, अलग से भी दे सकते हैं। यहाँ से आप choice the address for GST invoicing, कोई भी एक एड्रेस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर अगली स्टेप आती है educational qualification details. तो यहाँ पर दोस्तों एसएससी आपको टेंथ क्लास की पास डिटेल्स देना है, तो यहाँ पर आपका डेट ऑफ पासिंग सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका है मार्कशीट पर होती है वो डेट डाल सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना परसेंटेज डाल देना है इस तरीके से। यहाँ पर कौन सी क्लास पास हुए हैं सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में एचएससी की डिटेल्स और यहाँ पर ग्रेजुएशन की डिटेल्स अगर ये है तो आप इसकी डिटेल्स भी यहाँ पर दे सकते हैं, अदरवाइज़ इसे खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस है आपके पास में तो यहाँ पर यस करके यहाँ पर अपना वर्क एक्सपीरियंस दे सकते हैं, नहीं है तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों लैंग्वेज, तो यहाँ पर आपकी जो भी लैंग्वेज है वो यहाँ पर अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट टाइप करेंगे और यहाँ पर रीड, राइट और स्पीक, लिखना, बोलना, पढ़ना तीनों आती है ना, तो टिक कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर इंग्लिश या उर्दू या मराठी, गुजराती जो भी हो आपकी, तो यहाँ पर अदर लैंग्वेज भी देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो आपको एक लैंग्वेज दे सकते हैं। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर आपको एक बार फाइनल सबमिट करने से पहले अपना जो डिटेल्स है अपनी सारी डिटेल्स को अच्छे से एक बार प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है कि आपने जो डिटेल्स डाली है सही है ना। अगर आपको लगता है सारी डिटेल सही है तो यहाँ पर डिक्लेरेशन बॉक्स I agree इस पर टिक करेंगे और यहाँ पर आई आपने जो फॉर्म में नाम डाला है उसका आईडी प्रूफ आपके पास में सेम है तो इस डब्बे पर टिक करेंगे। अगर आपका नाम मिसमैच है तो यहाँ पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों कंप्लीट रजिस्ट्रेशन इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ओके करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों अगली स्टेप आती है documents अपलोड।
तो यहाँ पर दोस्तों आपको लेफ्ट थंब इम्प्रेशन, उल्टे हाथ के अंगूठे का यहाँ पर आपको थंब स्कैन करके अपलोड करना पड़ेगा। और यहाँ पर हेड राइटिंग डिक्लेरेशन, तो यहाँ पर दोस्तों आपको डिक्लेरेशन में क्या लिखना है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन में जाना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नोटिफिकेशन के पेज नंबर ट्वेंटी, पेज नंबर बीस पर जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर the text for the hand writing declaration as follow. तो यहाँ पर दोस्तों आई से लेकर और यहाँ पर आपको ये जो इतना है मैं बता रहा हूँ, ये आपको एक वाइट पेपर पर सेम यहाँ पर आई और यहाँ पर नेम ऑफ the candidate का नाम डालेंगे और ये आपको तीनों लाइन यहाँ पर से यहाँ तक ये एक वाइट पेपर पर उतार कर इसे स्कैन करके यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये आपको टाइप करना है वाइट पेपर पर। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको लेफ्ट थंब इम्प्रेशन अपलोड करेंगे और यहाँ पर हेड राइटिंग डिक्लेरेशन इस बॉक्स पर जाकर अपलोड कर लेंगे। इसका साइज़ यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर अगली स्टेप आती है। यहाँ पर आपका जो फीस अमाउंट है वो यहाँ पर कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये कैप्चा कोड को आपको इस बॉक्स में फिल कर देना है और उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करना है, ओके करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने फॉर्म की पेमेंट कर देना है। तो यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना है, पेमेंट विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप credit card, debit card, internet banking, wallet, QR code, UPI किसी भी माध्यम से आपको अपने फॉर्म की पेमेंट कर देना है। जैसे ही आपकी पेमेंट हो जाएगी तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो उसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप Central Bank of India Safai karmchari का 2024 में ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।